इधर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको कंप्लीट playlist मिल जाएगा discrete mathematics का। Welcome to video number nine, जहाँ पे हम यहाँ पे दो टर्म अपन सीखेंगे। ओके, दो टर्म के ऊपर अपन यहाँ पे ब्रीफली डिस्कस करेंगे, जिसमें से पहला अपना क्या है, universal Set है। ओके, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया हुआ है तो जल्दी से इसको Subscribe कर लें, और अगर आपको मेरे वीडियो से कुछ भी चीज़ सीखने के लिए मिलता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में इस सब्जेक्ट के complete playlist को शेयर करके अपना एक छोटा सा support दें। Okay, it is just a request. तो शुरू करते हैं। पहला, that is what is a universal set. Okay, universal set हम किसको बोलते हैं? ओके, तो all the objects under discussion, okay, all the objects under discussion comes in universal set. अब यहाँ पे आप universal Set में कुछ भी दे सकते हो। ओके, universal Set में कोई भी ऑब्जेक्ट यहाँ पे आ सकता है। एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूँ। जैसे मान लो अपने पास कोई एक सेट है, ओके, जिसके एलिमेंट्स क्या है, वन टू फोर है, और अगर universal Set you, अगर इसका अगर universal Set अगर यू होता है तो यू में क्या होगा, ये सारे एलिमेंट्स तो होंगे, बस उसके अलावा एक्स्ट्रा एलिमेंट्स भी होंगे। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल तौर पे अगर ए अपना वन टू फोर है तो यू अपना क्या है यहाँ पे, ओके, अपने हिसाब से मैं इसको प्लेस किया हूँ, that is x such that x is an integer, जहाँ पे x के वैल्यू कहाँ से कहाँ तक का है, यस, इसको आप मान लो पॉजिटिव इंटीजर है ना, x अपना क्या मान लो पॉजिटिव इंटीजर है, तो one two three four five six seven eight तक जाएगा ये, क्योंकि यहाँ पे देखो x की वैल्यू कहाँ तक का ये, यस, लेस देन और इक्वल्स टू एट है, मतलब एट को भी मुझे यहाँ पे लेना है because of this equal to. तो अगर इसको मैं वेन डायग्राम से बना करके दिखाऊं, ओके, देखो यहाँ पे अगर इसको अपन वेन डायग्राम में देखेंगे तो ये कैसा बनेगा, ये ये अपना क्या होगा, एक मान लो ये अपना क्या है, एक universal Set है, इसके अंदर अपना क्या है, एक सेट है जिसका नाम क्या है, ए है। ओके, तो इस पूरी universal Set में कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो ए के अंदर में है और कुछ ऐसे एलिमेंट्स भी है जो ए में नहीं है, बट वो सब किसमें कंटेन करेगा अपना, ये यू में करेगा। ओके, तो universal Set को अपन कैसे डिफाइन करेंगे, all the objects under discussion. Example के तौर पर यहाँ पे बता दिया मैं, जैसे कि आपके पास कोई सेट है ए जिसके एलिमेंट्स क्या वन टू फोर है, तो ये जिस universal Set में आएगा उसके एलिमेंट्स क्या होंगे, इससे अधिक होंगे। ओके, हमेशा याद रखिएगा इसका जो cardinal number होगा वो क्या होगा, हमेशा अधिक होगा as compare to the cardinal number of set A. Okay, क्योंकि यहाँ पे cardinal number अगर अधिक हो गया इसके कंपैरिजन तो universal Set यहाँ पे आ जाएगा और ए अपना यहाँ पे आ जाएगा, जो कि अनजस्टिफाइड है। ओके, ये चीज सही नहीं है। आपका हमेशा universal Set का जो cardinal number होगा, मतलब जो भी एलिमेंट्स होंगे वो क्या होंगे, हमेशा अधिक होंगे as compare to the elements in set A. Okay, अब अपन नेक्स्ट वाला स्टार्ट करते हैं, that is disjoint set.
यस, अपना नेक्स्ट जो टर्म होगा दैट इज disjoint sets. ये भी वो एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। इसमें क्या होता है, two sets A and B, two sets A and B are said to be disjoint. Okay, दो सेट ए एंड बी है, उसको अपन डिसजॉइंट कब बोलेंगे, जब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ए intersection बी। ये जो आपको लिखा ना intersection है ना, ये अपना, ओके, याद रखिएगा। अगर मैं ऐसा कहीं लिखा हूँ तो ये अपना union को शो करता है, और कहीं अगर मैं ऐसा लिखा हूँ तो ये अपना क्या intersection शो करता है। अगर मैं ए union बी लिखता हूँ तो इसका मतलब क्या है, ए के एलिमेंट्स को भी लेना है और बी के एलिमेंट्स को भी लेना है। कहीं अगर मैं लिखता हूँ कि ए intersection बी लिखता हूँ तो इसका मतलब क्या है, हमें सिर्फ उन्हीं एलिमेंट्स को लेना है जो ए एंड बी में कॉमन हो। आए बात समझ में? union के लिए जो कंजक्शन यूज होता है दैट इज और, इसके जो कंजक्शन यूज होता है दैट इज एंड। ओके, तो यहाँ पे आप देखिए two sets A and B are said to be disjoint. Upon disjoint इसको कब बोलेंगे, if A intersection B, if A intersection B is equals to phi. Phi का मतलब क्या होता है, नल एलिमेंट होता है। ओके, जीरो एलिमेंट बोल सकते हो, या फिर उसको एम्प्टी, एम्प्टी, सेट भी उसको बोलते हैं। मतलब यह है कि जब ए और बी में एक भी एलिमेंट अपने कॉमन ना मिले तो वो दोनों सेट को हम क्या बोलते हैं, disjoint set बोलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे यस सेट ए यहाँ पे लिखा है जिसके एलिमेंट्स क्या हैं, तीन एलिमेंट्स है, वन टू थ्री, और बी एक ऐसा सेट है जिसके एलिमेंट्स क्या हैं, ए बी सी। अगर दोनों सेट का अगर मैं cardinal number चेक करूं तो यहाँ पे क्या इसका तीन है, इसका भी cardinal number कितना आएगा, तीन आएगा। लेकिन डिसजॉइंट में cardinal number का कोई मतलब ही नहीं है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे हमको सिर्फ किसको देखना है, एलिमेंट्स को देखना है। तो यहाँ पे जो एलिमेंट्स है वन टू थ्री और इसमें जो एलिमेंट्स है ए बी सी, क्या कोई भी ऐसा एलिमेंट है जो मैच कर रहा है आपस में? बिल्कुल भी नहीं। ओके, आप चाहो तो ए में आप जो एलिमेंट है वो दे सकते हो one three five seven nine, okay, that is odd numbers. B में दे सकते हो two four six eight ten, that is even numbers. तो ऑड नंबर इवन नंबर में भी आपको कोई भी चीज़ कॉमन नहीं दिखेगा, कोई भी एलिमेंट आपको सेम नहीं दिखेगा, तो उसको भी हम क्या बोलेंगे, disjoint set में उसको अपन काउंट करेंगे। Okay, yes, thank you so much.